हाय फ्रेंड्स, आज मैं मेथी से बने हुए ऐसे नाश्ते की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ जिसमें मेथी का कड़वापन तो बिल्कुल पता ही नहीं चलता है। तो फ्रेंड्स, आज मैंने methi ke vade बनाए हैं और ये इतना क्रिस्पी और इतना टेस्टी है कि बड़े तो क्या इसे बच्चे भी मांग मांग कर खाएंगे। तो अगर आज का ये वीडियो आपको पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने एक मिक्सिंग बाउल ले लिया है और अब मैंने इसमें आधा कप पोहा डाला है। पोहे में पानी डालकर इसे हम अच्छे से वॉश कर लेंगे और सारे पानी को निकाल देंगे। तो पोहे को धुलकर एक साइड में हम रख देते हैं। तब तक हमने यहाँ पर 250 ग्राम मैंने मेथी लिया हुआ था, इसे लगभग दो घंटे पहले मैंने धुल लिया था और फिर स्ट्रेनर में निकाल दिया था। ध्यान रहे कि इस रेसिपी के लिए मेथी में बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए और जब पानी अच्छे से निकल जाएगा या मेथी का पानी बिल्कुल सूख जाए, अगर आप तुरंत इसको बनाना है तुरंत ही धुलकर, तो आप कॉटन के कपड़े पर मेथी को सुखा लीजिएगा और फिर इसे बारीक बारीक कट कर लीजिएगा। और फिर मेथी को बारीक काट लेने के बाद जो पोहे को मैंने धुल कर रखा हुआ था ये थोड़ा सा फूल गया है। और अब हम क्या करेंगे कि मेथी के पत्तों को हम इस बोल में ही डाल देते हैं और इसी बोल में हम बाकी की चीज़ें भी मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक कप बेसन लिया हुआ है, तो बेसन को इसी मेथी में ही डाल देंगे। इसके साथ ही साथ स्वाद के हिसाब से हम नमक डाल दे रहे हैं। थोड़ा सा मैं यहाँ पर जीरा डाल दे रही हूँ। जीरा मैंने साबुत लिया हुआ है, आप पिसा हुआ जीरा भी ले सकते हैं। और फिर आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, दो छोटे चम्मच लगभग धनिया पाउडर मैंने यहाँ पर डाला है। एक टेबल स्पून जिंजर गार्लिक का मैं पेस्ट डाल रही हूँ। आधा नींबू का रस मैंने यहाँ पर डाला हुआ है। अगर आप चाहें तो नींबू के रस के बदले यहाँ पर आप अमचूर पाउडर का या फिर थोड़ा सा चाट मसाले का भी यूज़ कर सकते हैं। और इसके साथ ही साथ तीन से चार बारीक कटी हुई हरी मिर्च और एक गाजर मैंने लिया हुआ था, उसे मैं ग्रेट करके डाल दे रही हूँ। एक मीडियम साइज़ की प्याज को छोटा-छोटा कट करके मैंने यहाँ पर डाला हुआ है। और फिर बारीक कटी हुई हरी धनिया डाल देते हैं। और अब इन सारी चीज़ों को हम एक साथ हाथ से ही मिक्स कर लेंगे। और ये जो मिक्सचर है इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं जाएगा। गाजर, प्याज और मेथी के पत्ते जब हम एक साथ मिक्स करेंगे बेसन में तो इससे जो नमक पड़ा हुआ है उससे मॉइस्चर रिलीज़ होगा सब्जियों से और ये अपने आप हल्का सा मॉइस्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि ये जो मिक्सचर मैंने रेडी किया हुआ है इसमें पानी बिल्कुल भी मैंने नहीं डाला है। आपको इसी तरीके से हाथों से थोड़ा सा प्रेस करके इसे आप इसमें मैश करते हुए सारी चीज़ों को मिक्स करिएगा ताकि अच्छे अपने आप ही हल्का सा गीला हो जाए। तो बस अब ये इस मिक्सचर को हम बिल्कुल भी रेस्ट के लिए नहीं छोड़ेंगे, क्योंकि जैसे जैसे टाइम जाएगा ये और गीला ही होता जाएगा। तो बस अपने हाथों को साफ करके इसे हम मनचाहा आप शेप दे देंगे।
हाथों में हल्का सा हमने ऑयल लगा लिया है और फिर एक नींबू के साइज़ का मिक्सचर इसमें से हम लेते हैं और इसके हम टिक्की के जैसे शेप में मैं यहाँ पर बना ले रही हूँ। आप जैसे मन चाहे वैसे इसे शेप दे सकते हैं। तो इसी तरीके से हम अपने सारे वड़े को यानी कि कबाब को जो भी आप कह लें, हम इस तरीके से हाथ पहले शेप दे लेंगे, सारे रेडी कर लेंगे, उसके बाद हम इसे फ्राई करेंगे। तो अब मैंने सारे वड़े को पहले रेडी कर लिया है और फिर हम चलते हैं गैस की तरफ। गैस पर मैंने एक फ्राई पैन में सरसों का तेल डाला हुआ है। बहुत ज़्यादा तेल मैंने यहाँ पर नहीं डाला है क्योंकि हम इसे शैलो फ्राई करेंगे, डीप फ्राई नहीं करेंगे। और जब तेल आपका मीडियम गर्म हो जाए तब इसमें एक एक वड़े को आप डाल दीजिएगा और फिर उसके बाद मीडियम फ्लेम पर ही इसे हम एक साइड से गोल्डन होने तक फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर एक बैच तो मैंने वड़े डाल दिए हैं पैन में और अब इसे हम चेक कर लेते हैं कि ये गोल्डन कलर हुआ है या नहीं। और इसे आप ध्यान रहे कि मीडियम फ्लेम पर ही करिएगा, नहीं तो जो आपके वड़े या कबाब हैं ये क्रिस्पी नहीं होंगे। और एक साइड से जब ये गोल्डन हो जाएगा तब हम इसे पलट देंगे। इस स्पैचुला से इसे हम थोड़ा-थोड़ा सा प्रेस कर लेंगे ताकि चारों तरफ से अच्छा सा कलर आए। तो इसी तरीके से हल्का हल्का प्रेस करते हुए दोनों साइड से मीडियम फ्लेम पर इसे हम गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। और जब दोनों साइड से अच्छा सा गोल्डन कलर आ जाएगा तब हम इसे निकाल लेंगे। तो यहाँ पर मैं इसे पेपर नैपकिन पे मैंने नहीं निकाला है, इसे मैंने स्ट्रेनर में निकाला है। इस तरीके से जाली में निकालने से क्या होता है कि ये जो हमारे वड़े हैं वो काफ़ी टाइम तक ये क्रिस्पी बने रहते हैं और नीचे से इसमें स्टीम नहीं लगती है और इसीलिए ये अच्छे से क्रिस्प रहते हैं। तो मैं यहाँ पर आपको दिखा दे रही हूँ कि ये कितना अच्छा क्रिस्पी सा बना है। तो बस इसी तरीके से हम सेकेंड बैच भी फ्राई कर लेंगे। तो अब सारे वड़ों को हमने यहाँ पर जाली पर ही निकाल लिया था और मैं आपको यहाँ पर प्लेट में निकाल कर दिखा दे रही हूँ कि जो हमारे वड़े हैं देखने से ही कितने टेम्पटिंग लग रहे हैं और खाने में तो ये बहुत ही अच्छे लगते हैं फ्रेंड्स। तो चलिए इसे हम चटनी के साथ सर्व कर लेते हैं। आप इस वड़े को धनिया टमाटर की चटनी या फिर अपने मनपसंद किसी भी सॉस से इसे एंजॉय कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो मेरे इस वीडियो को लाइक करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। Till then bye bye.